विद्यार्थियों नमस्कार, मैं डॉक्टर दीपेंद्र कुमार शर्मा आपके अपने YouTube platform chemistry by D Sharma से आपके साथ जुड़ा हुआ हूँ। विद्यार्थियों, स्क्रीन पर आपको एक पेपर दिखाई दे रहा है। पेपर का जो टाइटल है वो BA BBA BCA second year new education policy के अकॉर्डिंग पेपर है। एग्जामिनेशन ईयर 2024 Foundation Course का सेकंड पेपर है। पार्ट ए में दिया हुआ entrepreneurship development यानी उद्यमिता विकास, और पार्ट बी में दिया हुआ वुमन एम्पावरमेंट यानी महिला सशक्तिकरण। तो विद्यार्थी, पार्ट ए के 50 प्रश्न और पार्ट बी के 50 प्रश्नों का सॉल्यूशन इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। थोड़ा सा मैं इस पेपर के बारे में डिटेल दे दूं। यह पेपर दिनांक 20 जून 2024 को बरकतउल्ला विश्वविद्यालय भोपाल के अंतर्गत आने वाले कॉलेजों में हुआ है। तो विद्यार्थियों, पेपर बरकतउल्ला विश्वविद्यालय के साथ साथ मध्य प्रदेश में जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ है, उस यूनिवर्सिटीज़ में द्वितीय वर्ष में पढ़ने वाले विद्यार्थी जिनका Foundation Course का पेपर होता है, उनके लिए पेपर महत्वपूर्ण होगा। तो विद्यार्थी, इस पेपर के सॉल्यूशन की तरफ हम चलते हैं देर ना करते हुए। उससे पहले आपसे अनुरोध है कि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, जिससे हमें एक मोटिवेशन मिलता है और हम इसी तरीके से आपके लिए वीडियो लेक्चर बनाते रहते हैं। तो विद्यार्थियों, अब देर ना करते हुए सीधे चलते हैं सॉल्यूशन की ओर, और अब मैं हटता हूँ, अब स्क्रीन से विदा लेता हूँ। सिर्फ मेरी वॉइस आप तक पहुंचेगी ताकि हम सॉल्यूशन को फटाफट फटाफट खत्म कर सकें। तो विद्यार्थियों, पहला प्रश्न आपको इसमें दिखाई दे रहा है स्क्रीन पर, उद्यमिता शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो पहले प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। क्या हो जाएगा विद्यार्थियों? सी ऑप्शन हो जाएगा। सी ऑप्शन क्या दिया हुआ है यहाँ पर? तो सी ऑप्शन जो दिया हुआ है वो हो जाएगा रिचर्ड कैंटिलॉन ने 1730 में। कब? 1730 में। क्वेश्चन नंबर दो, उद्यमिता तीन आधारभूत तत्वों का जोड़ा है, अन्वेषण यानी इन्वेंशन, इनोवेशंस एंड एडेप्टेशंस। तो ये डेफिनेशन किसकी है? तो प्रश्न क्रमांक दो जो आपको दिखाई दे रहा है, दो का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, एच डब्ल्यू जॉनसन की डेफिनेशन है। आगे चलते विद्यार्थियों अगले प्रश्न की ओर। तीसरा प्रश्न दिया हुआ, उद्यमिता की विशेषता क्या है? तो उद्यमिता की विशेषता सी हो जाएगी, जोखिम उठाने की क्षमता और न न परिवर्तन की योग्यता। अगले प्रश्न की तरफ चलते प्रश्न क्रमांक चार, यदि विकास की गति को आधार मानकर चले तो उद्यमी का स्वरूप क्या होगा? तो करेक्ट आंसर विद्यार्थियों यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा, मूल प्रवृत्ति का यानी ओरिजिनल फाउंडर, संचालक और प्रबंधक का, लघु नव प्रवर्तकों का यानी small innovating. Correct answer D option हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, उद्यमी उद्योग का कप्तान होता है, यह स्टेटमेंट किसका है? विद्यार्थियों यह प्रश्न ऐसा है, यह प्रश्न क्रमांक पांच जो बहुत बार पूछा जा चुका है। पिछले यदि मैं एक या दो साल के पेपर की एनालिसिस करूं तो मुझे क्वेश्चन सबसे ज़्यादा बार देखने को मिला है। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा A option, Peter F Drucker. इसको याद कर लेना, पीटर एफ ड्रकर का स्टेटमेंट है, entrepreneurship is the captain of industry.
आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर छः दिया हुआ है स्क्रीन पर जो आपको दिखाई दे रहा है, उद्यमी विकास का प्रमुख बाधक तत्व क्या है? तो पूंजी की समस्या भी होती है, दोषपूर्ण प्रबंधन भी होता है, नियोजन की समस्या भी होती है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। सातवां प्रश्न, उद्यमियों के प्रबंधकीय कार्य क्या है? तो करेक्ट आंसर इसमें ए बी सी यानी कि डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, ये आम धारणा है कि महिलाओं में निर्णय निर्णयन क्षमता का अभाव होता है। करेक्ट पॉइंट यहाँ पर हो जाएगा, अभाव आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है ना, लैक ऑफ डेफिशिएंसी बोलते हैं इसको, अभाव हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक नौ, महिलाओं के उद्यमी विकास के लिए अधिक उपयोगी कौन सा होता है? तो विद्यार्थियों पब्लिक सेक्टर सबसे बढ़िया होता है। क्या होता है? पब्लिक सेक्टर सबसे बढ़िया होता है। वैसे ऐसा कहा जाता है गवर्नमेंट सेक्टर सबसे बढ़िया है महिलाओं के उद्यमी विकास के लिए। तो इसको आप एक बार क्रॉस चेक कर लेना। हमें एक जगह पब्लिक सेक्टर पढ़ने को मिला था, एक जगह गवर्नमेंट सेक्टर। तो मुझे लगता है कि इसका आंसर गवर्नमेंट सेक्टर होना चाहिए, क्योंकि महिलाओं के लिए सबसे बढ़िया जो सेक्टर होता है वो गवर्नमेंट सेक्टर होता है। क्वेश्चन नंबर दसवां, व्यवसाय की स्थापना की प्रक्रिया का पहला चरण कौन सा है? तो सबसे पहला चरण क्या होता है कि आपको प्लानिंग करना होती है, मतलब योजना बनाना होगी। क्या होगी? योजना बनाना होगी। अगला प्रश्न ग्यारहवां, व्यावसायिक विचारों का स्रोत है। तो वर्तमान उद्यमी, वितरण श्रृंखला और ग्राहक, करेक्ट आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा, उपयुक्त सभी। बारहवां प्रश्न, उद्यमी को उद्यमशीलता के मार्ग में आने वाली समस्याओं के लिए अपनाना चाहिए। तो बारहवें का करेक्ट आंसर यहाँ पर विद्यार्थी सी ऑप्शन हो जाएगा, समाधान मूलक प्रवृत्तियां, सॉल्विंग प्रॉब्लम ट्रेंड्स, बारहवें का सी ऑप्शन हो जाएगा। तेरहवां प्रश्न, उद्यमी प्रबंधक से बड़ा होता है। तो विद्यार्थी स्टेटमेंट जहां तक हमें लगता है हमने जो पढ़ा है उसमें ड्रकर ने लिखा है, एक बार आप इसको क्रॉस चेक कर लीजिएगा, ड्रकर ने ये स्टेटमेंट दिया है, उद्यमी प्रबंधक से बड़ा कप्तान होता है। सोलह चौदह प्रश्न है, सर्वश्रेष्ठ विकल्पों का चयन आकस्मिक व्यवस्था का हल ढूंढने में मददगार साबित होता है। चौदह का ए हो जाएगा मददगार, यानी हेल्पफुल हो जाएगा। पंद्रह प्रश्न, महिला उद्यमियों की समस्या क्या है? तो वित्त की समस्या, पारिवारिक बंधन और शिक्षा की समस्या। Correct answer all of this हो जाएगा डी ऑप्शन। सोलह प्रश्न, मध्य प्रदेश में महिला उद्यमियों के विकास हेतु कार्यरत कौन कौन सी संस्थाएं हैं? तो सोलह प्रश्न का विद्यार्थियों करेक्ट आंसर देखो, मध्य प्रदेश विद्युत मंडल जो एमपीबी, वो भी महिलाओं के उद्यमिता विकास के लिए प्रयास करती हैं, क्योंकि उसको जो उनके जो उनके नाम पे जो मीटर लगते हैं बिल के, उनमें कुछ सब्सिडी दी जाती है। दूसरा वुमन इकोनॉमिकल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, ये भी मददगार होती है, ठीक है। और उद्यमिता विकास के बारे में बात करो, डब्ल्यू एम ए यानी वुमन एसोसिएशन जो क्लब्स होते हैं वो भी मदद करते हैं। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर ऑल ऑफ दिस डी हो जाएगा।
आगे चलते लघु उद्योग नीति की घोषणा कब की गई? तो सत्रह प्रश्न करेक्ट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन 1991 को की गई। कब की गई? 1991 को की गई। अगला प्रश्न प्रश्न क्रमांक 18 लघु उद्योग की रिपोर्ट तैयार की जाती है। तो अट्ठारहवां का सी हो जाएगा प्रबंधकों के द्वारा, यानी मैनेजर्स के द्वारा। उन्नीसवां प्रश्न, राज्य सरकार लघु उद्योग को अनुदान देती है, तकनीकी ज्ञान पर भी देती है, परिवहन पर भी देती है, ब्याज पर भी देती है, तो करेक्ट आंसर आएगा डी उपयुक्त सभी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न क्रमांक बीस, ग्रामीण उद्यमिता में बुनियादी रूप से क्या होती है? तो व्यक्तिगत भी होती है और समूह में भी होती है, तो करेक्ट आंसर दोनों ए व बी हो जाएगा। अगला प्रश्न की तरफ चलते, महिला उद्यम निधि योजना अंतर्गत प्रदान किया जाता है, तो कितनी राशि प्रदान की जाती है? तो 10 लाख रुपए की राशि प्रदान की जाती है। इक्कीसवें का ए ऑप्शन हो जाएगा 10 लाख रुपए। प्रश्न क्रमांक बाईस की तरफ चलते हैं, नवाचार की विशेषता क्या है? तो नए विचारों का परिवर्तन, क्या नए विचारों का प्रयोग हो जाएगा। नवाचार का मतलब नए विचारों का प्रयोग, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न, रचनात्मकता की विशेषता क्या है? तो व्यापकता, कल्पना शक्ति और मौलिक योगदान, करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी। चौबीसवां प्रश्न, रचनात्मक पहलुओं, रचनात्मकता में उद्यमियों के संगठनात्मक जीवन का एक अंग होता है, तो कौन सा अंग होता है? तो ये महत्वपूर्ण अंग होता है, तो 24 का करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर महत्वपूर्ण बी ऑप्शन हो जाएगा। पच्चीसवां प्रश्न दिया हुआ, रचनात्मक गतिशील वातावरण में किसे संभव बनाती है? तो ये सर्वोत्तम, निष्कृष्ट और सर्वोत्तम दोनों को संभव बनाती है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते, परियोजना तैयार की जाती है किसके द्वारा? तो हम जानते हैं कि प्रबंधकों द्वारा और एंटरप्रेन्योरशिप के द्वारा, दोनों के द्वारा तैयार की जाती है। तो यहाँ पर होता है प्रबंध उद्यमियों के द्वारा तैयार की जाती है, ध्यान रखना, उद्यमियों के द्वारा। प्रश्न क्रमांक 27, परियोजना पहचान की आवश्यकता होती है, तो अनुभव की और मस्तिष्क का उपयोग करके दोनों के द्वारा होती है, तो करेक्ट आंसर दोनों ए व बी ऑप्शन हो जाएगा। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न अट्ठाईसवां प्रश्न, परियोजना मूल्यांकन के पहलू नहीं है। देखो नहीं है बोल रहा हो, परियोजना मूल्यांकन के पहलू नहीं है, तो तकनीकी पहलू होता है, वित्तीय पहलू होता है, और बात करें तो यहाँ पर आता अट्ठाईसवें प्रश्न में सामाजिक यानी मेंटली और सोशली दो दिया हुआ है, तो परियोजना मूल्यांकन के लिए हम क्या करते हैं, हमारे यहाँ पर बात की जाएगी तो सामाजिक पहलू के विषय में बात नहीं होगी, मानसिक पहलू के बारे में तो 28 का डी हो जाएगा यहाँ पर। उनतीसवां, परियोजना को तैयार करने में व्यय किया गया धन क्या कहलाता है? तो उसको इन्वेस्टमेंट कहते हैं, विनियोजन कहते हैं, ए ऑप्शन। आगे चलते, अल्पकालीन वित्तीय स्रोत नहीं है, तो तीसरे का डी हो जाएगा, ऑल ऑफ these. इकतीसवां प्रश्न, बैंक उद्यमियों के उद्योग संचालन हेतु जो वित्तीय सहायता प्रदान करती है उसे उद्योग का जीवन रक्त या आहार कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? उसका फूड भी कहा जाता है, आहार भी कहा जाता है। अगला प्रश्न, प्रश्न क्रमांक बत्तीस, भारतीय औद्योगिक साख एवं विनियोग निगम की स्थापना कब हुई? तो बत्तीसवें का करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा विद्यार्थियों सी ऑप्शन, पाँच जनवरी 1955 को हुई। कब हुई? पाँच जनवरी 1955 को। ये जरूर इसको याद रख लेना। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। थर्टी थ्री, आईडीबीआई की स्थापना औद्योगिक विकास के उद्देश्य से निम्न वर्ष में हुई। तो तैंतीसवें प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा 1964। क्या विद्यार्थी? 1964। इसकी तारीख भी याद रख सकते हो आप, एक जुलाई 1964, याद रखना एक जुलाई 1964। 34, जिला उद्योग केंद्र कौन सी संस्था है? तो विद्यार्थी एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, सरकारी संस्था है। पैंतीसवां, निम्नलिखित में से कौन सा जिला उद्योग केंद्र की मुख्य समस्या है? तो वहां पर जो मुख्य समस्या होती है ना वो क्या है? प्रशिक्षित कर्मचारियों की कमी होती है वहां पर। डी ऑप्शन हो जाएगा मुख्य कमी। आगे चलते हैं थर्टी सिक्स क्वेश्चन नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था उद्यमियों को प्रशिक्षण देती है? तो उद्यमिता विकास केंद्र मध्य प्रदेश के अंदर ये भोपाल में स्थित है। ठीक है, मध्य प्रदेश में भोपाल के अंदर स्थित है यह केंद्र। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन सैंतीसवां, निम्नलिखित में से किस संगठन से नव उद्यमियों को सर्वप्रथम वास्ता पड़ता है? तो पहला करेक्ट आंसर हो जाएगा सैंतीस का बी ऑप्शन, जिला उद्योग केंद्र। थर्टी एट, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था उद्यमी की आर्थिक मदद करती है? बहुत बढ़िया प्रश्न है विद्यार्थियों, थर्टी एट प्रश्न। तो थर्टी एट का करेक्ट आंसर हो जाएगा 1955 में जो डेवलप किया गया है उसका नाम है एमपीएफसी, मतलब Madhya Pradesh financial corporation. Madhya Pradesh financial corporation जिसकी स्थापना 1955 में की गई, याद रखना। तो किसका आंसर है? तो निम्नलिखित में से कौन सी संस्था उद्यमियों को आर्थिक मदद करती है? तो मध्य प्रदेश में नाम है उसका एमपीएफसी, सी ऑप्शन करेक्ट है। मध्य प्रदेश फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन नाइनटीन फाइव उन्नीस सौ पचपन में ये डेवलप हुआ। थर्टी नाइन, निम्नलिखित में से किस को नए उद्योग खोलने हेतु पर्यावरण निकासी हेतु संपर्क किया जाता है? तो आप अच्छे से जानते हो प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड। ठीक है, कौन सा? प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड हो जाएगा, प्रदूषण नियंत्रण मंडल भी जिसको हम लोग कह सकते हैं। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चालीसवां, ग्राम्य योजना अंतर्गत निम्न में से किस चयन हेतु प्राथमिकता दी जाती है? तो चालीसवें प्रश्न का करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा डी ऑप्शन, उपयुक्त सभी को। इकतालीसवें प्रश्न की बात हो रही, ब्याज अनुदान की पात्रता निम्न में से कौन से उद्योग को होती है? तो लघु उद्योग को सबसे ज्यादा होती है। इकतालीसवें का बी ऑप्शन हो जाएगा। बयालीसवां, रानी दुर्गावती योजना कब प्रारंभ की गई? बहुत अच्छा प्रश्न है विद्यार्थियों, याद रख लीजिएगा इस योजना को। तो बयालीसवें करेक्ट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, एक अप्रैल 2003 को लॉन्च हुई।
अगला प्रश्न, प्रधानमंत्री रोजगार योजना की शुरुआत कब हुई? तो विद्यार्थियों तिरालीसवां प्रश्न जो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन तीन अक्टूबर 1993 को। ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट है। अगला प्रश्न नेक्स्ट 45 रानी दुर्गावती स्वरोजगार योजना संचालित होती तो केवल अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति की महिलाओं हेतु। आगे चलते हैं। 45 पैंतालीसवां प्रश्न है विद्यार्थियों, एक समस्या इस प्रश्न के अंदर, मुझे यहाँ पर सब ऑप्शन गड़बड़ लग रहे हैं तो एक बार मैं बता देता हूँ। खादी तथा ग्रामोद्योग आयोग की स्थापना 1957 अप्रैल में हुई थी, तो हो सकता है अप्रैल 1956 में इसकी अधिसूचना जारी हो गई हो, पर ये जो ऑफिशियली जो कहीं ना डिक्लेरेशन डेट है वो अप्रैल 1957 है। तो इस क्वेश्चन को एक बार चेक कर लीजिएगा, इसका करेक्ट आंसर है 45 का अप्रैल 1957 करेक्ट आंसर है। भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक का मुख्य कार्यालय कहाँ पर है? तो छियालीसवां करेक्ट आंसर सी ऑप्शन हो जाएगा लखनऊ। 47 भारत में स्वयं सहायता समूह के विकास के चरण कौन से हैं? तो स्वयं समूह का गठन करना, पूंजी और वित्त पोषण का निर्माण करना और आवश्यक कौशल का विकास करना, डी ऑप्शन उपयुक्त सभी। 48 एक द्रुत an angel investors are a good क्या होगा? तो 48 का ए हो जाएगा कैपिटलिस्ट यानी पूंजीपति होता है। 49 व्यापार इनक्यूबेटरों के कार्य क्या है? तो 49 का डी हो जाएगा उपयुक्त सभी। पचासवां निजी इक्विटी की विशेषता क्या है? तो फिर पचासवें का भी डी, सॉरी पचास फायदा उठाना और उच्च जोखिम उठाना, तो यहाँ पर सी ऑप्शन हो जाएगा, दोनों हो जाएगा, ए व बी दोनों हो जाएगा। तो विद्यार्थियों ये तो थे हमारे पहला वाला जो आपका पोर्शन था उद्यमिता विकास, उसके 50 प्रश्नों के सॉल्यूशन देखें। अब हम चल रहे पार्ट बी की तरफ, वुमेन एम्पावरमेंट के 50 प्रश्नों के सॉल्यूशन की ओर। आपसे अनुरोध है कि वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक करने में कंजूसी ना करें। पहला प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो आपको इसकी तारीख अच्छे से याद होना चाहिए। पहले प्रश्न का करेक्ट आंसर ए ऑप्शन हो जाएगा 8 मार्च को। दूसरा प्रश्न, किस विधायी अधिनियम में ने महिलाओं को अपने पति से उत्तराधिकार का अधिकार दिया है? तो करेक्ट आंसर है दूसरे का सी ऑप्शन, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम। प्रश्न क्रमांक तीन, महिला सशक्तिकरण की नीति किस वर्ष प्रभावी हुई? तो विद्यार्थियों ये सबसे ज्यादा प्रभावी 2001 से, याद रखना 2001 से। आगे चलते हैं, भारत में महिलाओं के उत्थान के लिए काम किसने किया? तो विद्यार्थियों बहुत बढ़िया प्रश्न है। यहाँ पर राजा राम मोहन राय, स्वामी विवेकानंद और ईश्वरचंद विद्यासागर तीनों ने काम किया, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मातृत्व लाभ अधिनियम कब पारित हुआ? तो पांचवें का करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, 1961 में लागू हुआ। प्रश्न क्रमांक छह, प्रश्न क्रमांक छह दिया और निम्नलिखित में से किस के साथ महिला सशक्तिकरण की अवधारणा संबंधित है? तो छठे का डी ऑप्शन हो जाएगा, राजनीतिक सशक्तिकरण, आर्थिक सशक्तिकरण और अगला दिया हुआ सामाजिक सशक्तिकरण, छठे का डी ऑप्शन हो जाएगा। सातवां, बाल विवाह निरोधक अधिनियम पारित किया गया। तो सातवें का करेक्ट आंसर है 28 तारीख 1920, तो उन्नीस सौ उनतीस हो जाएगा करेक्ट आंसर यहाँ पर, उन्नीस सौ उनतीस है, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा सातवें का ए। 28 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस याद रखना तारीख, बाल विवाह निरोधक अधिनियम की तारीख याद रख लेना, 28 सितंबर 1929, 28 सितंबर 1929 लिख लेना। अगला आठवां प्रश्न, किसने कहा आर्थिक महिला सशक्तिकरण गरीबों और भेदभाव के खिलाफ एक सशक्तिकरण साधन है? विद्यार्थियों ये स्टेटमेंट हमें अवेलेबल नहीं हो पाए, तो यदि आपको मिलता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा प्रश्न क्रमांक आठवें को। नोवा, गर्भ में पल रहे बच्चियों को मारने के लिए किस प्रथा का प्रयोग किया जाता है? तो आप अच्छे से जानते हो भ्रूण हत्या का प्रयोग किया जाता है, नौवे का डी। दसवां, महिला सशक्तिकरण की नीति किस वर्ष प्रभावी हुई? तो 2001 में प्रभावी हुई। ग्यारहवां प्रश्न, महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए राष्ट्रीय मिशन शुरू किया गया, तो ग्यारहवें का ए ऑप्शन हो जाएगा, 15 अगस्त 2011 को प्रारंभ हुआ। महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए राष्ट्रीय मिशन 15 अगस्त 2011 को प्रारंभ हुआ। आगे चलते हैं, बारहवां प्रश्न, राष्ट्रीय नीति के रूप में स्वास्थ्य सुधार का लक्ष्य क्या है? तो बारहवें का करेक्ट आंसर ए ऑप्शन हो जाएगा, मातृ एवं शिशु मृत्यु दर में कमी करना। तेरह प्रश्न, कानून के समक्ष समानता किस अनुच्छेद के अंतर्गत आती है? बहुत बढ़िया प्रश्न है विद्यार्थियों, ये भाग दो के अनुच्छेद चौदह के अंतर्गत आती है। तेरह का बी हो जाएगा अनुच्छेद चौदह। चौदह, चाइल्ड केयर फैसिलिटी निम्न में से एक उदाहरण है, तो बालिकाओं का अधिकार है, ये महिलाओं का अधिकार है या बालिकाओं का अधिकार है, याद रखना। पंद्रह प्रश्न, आर्थिक महिला सशक्तिकरण की नीति कौन सी नहीं है? तो विद्यार्थियों इस प्रश्न में थोड़ा डाउट है, फिर भी हम इसके आंसर की तरफ चलते हैं, तो विज्ञान और प्रौद्योगिकी इसका आंसर होगा। सोलवा, महिला सशक्तिकरण के उद्देश्य कौन सा नहीं है? तो सोलहवें का बी ऑप्शन हो जाएगा, लड़के की तुलना में लड़की को वरीयता देना, ऐसा कुछ नियम नहीं है। तो सत्रह, महिलाओं की हेल्पलाइन योजना चौबीस घंटे चालू होती है। उज्ज्वला योजना कब शुरू की गई? तो विद्यार्थी उज्ज्वला योजना दो प्रकार की, एक तो गैस सब्सिडी वाली, तो यदि आपसे गैस सब्सिडी वाली पूछता है तो 2016 को प्रारंभ हुई, पर यह महिला सशक्तिकरण वाली उज्ज्वला योजना है। तो ये जो अट्ठारहवें प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, 2007 को चालू हुई, याद रखना 2007 को चालू हुई ये योजना। यदि गैस सब्सिडी वाली पूछता तो 2016 हो जाएगी, पर यह सशक्तिकरण वाली है इसलिए 2007 हो जाएगी। 2011 की जनगणना के अनुसार बाल लिंगानुपात कितना है? तो 920, मतलब 1000 पुरुषों पे 920 महिलाएं हैं या 1000 लड़कों पर 920 लड़कियां हैं।
पर मध्य प्रदेश में बालाघाट का मामला अलग है। बालाघाट में क्या है कि एक हज़ार पुरुषों पे एक हज़ार बीस महिलाएँ हैं मध्य प्रदेश के अंदर। बालाघाट सबसे ज़्यादा लिंगानुपात है मध्य प्रदेश में बालाघाट में, याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा लिंगानुपात बालाघाट मध्य प्रदेश। और सबसे कम लिंगानुपात भिंड मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश को जो भिंड है ना, उसको मध्य प्रदेश का हरियाणा भी कहते हैं, क्योंकि हरियाणा में भी लिंगानुपात बहुत कम है। मतलब एक हज़ार पुरुषों में साढ़े आठ सौ के लगभग ही महिलाएं हैं वहाँ पर। बीसवां प्रश्न, कामकाजी महिलाओं को आवास प्रदान करने की योजना कौन सी है? तो बीसवें प्रश्न का हो जाएगा कामकाजी महिला छात्रावास योजना। इक्कीसवां, राष्ट्रीय महिला आयोग के प्रथम अध्यक्ष, याद रखना श्रीमती जयंती पटनायक, ये ऑप्शन करेक्ट है। लाडली लक्ष्मी योजना कब शुरू की गई? बाईसवां प्रश्न, सी ऑप्शन 2007 में प्रारंभ हुई। तेईसवां, आंगनबाड़ी केंद्र पर कौन सी योजना संचालित की है? तो मंगल दिवस योजना, बी ऑप्शन करेक्ट है। चौबीसवां, बालिका शिक्षा प्रोत्साहन हेतु योजना एस सी, एस टी और ओबीसी लड़कियों को दी जाती है। ठीक है, बालिका शिक्षा प्रोटेक्शन योजना एस सी, एस टी और ओबीसी महिलाओं को दी जाती है। आगे चलते पच्चीसवां प्रश्न, सुरक्षात्मक वातावरण की कमी से होता है तो बाल शोषण होता है। छब्बीसवां, महिलाओं की सुरक्षा और उनके हितों की रक्षा के लिए कौन सा अधिनियम है? तो उपयुक्त सभी हो जाएंगे, याद रखना। हिंदू विवाह अधिनियम 1955 में आया था, विशेष विवाह अधिनियम उन्नीस सौ चौपन में आया था और मातृत्व लाभ अधिनियम 1961 में आया था। सत्ताईसवां, सूर्य दल के गठन में टोटल 10 व्यक्ति होते हैं, जिसमें 5 पुरुष और 5 महिलाएं होती है। अट्ठाईसवां प्रश्न, महिला शक्तिकरण के किस चुनौती का सामना करना पड़ता है? तो विद्यार्थियों यहाँ पर आता है यौन उत्पीड़न का सामना करना पड़ता है। उनतीसवां प्रश्न, महिलाओं के राज्य और केंद्र सरकार की सभी कार्यक्रमों और योजनाओं का परिचय कौन करवाता है? तो पंचायती राज संस्थाएं ज़्यादा परिचय करवाती है, ध्यान रखना, पंचायती राज संस्थाएं। तीसवा, देवी अहिल्या होलकर, देवी अहिल्याबाई होलकर के नाम से कौन से शहर में हवाई अड्डा है? तो कौन सा भैया, उनका शहर कौन सा? इंदौर है, तो डेफिनेटली इंदौर आंसर होगा। थर्टी वन, निम्नलिखित में से किस महिला ने कपड़ा उद्योग का निर्माण किया? तो देवी अहिल्याबाई होलकर ने किया। और कौन सी साड़ी की बात हो तो महेश्वरी साड़ी। अगला थर्टी टू क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा महेश्वरी साड़ी। थर्टी एट, रानी दुर्गावती मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में शासन किया? तो गोंडवाना में शासन किया, गोंडवाना लैंड उनका शासन रहा है। थर्टी फोर, किसके सम्मान में डाक टिकट जारी किया? तो अहिल्याबाई होलकर के सम्मान में डाक टिकट जारी किया गया। तो प्रश्न क्रमांक चौंतीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा 25 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को उनके 25 अगस्त 1996 को डाक टिकट जारी किया गया तो उनके सम्मान में। पैंतीसवां, भारत में प्रथम महिला शिक्षिका मानी जाती है तो सावित्रीबाई फुले को। छत्तीसवां, ओलंपिक में मुक्केबाजी में भाग लेने वाले पहला, पहली महिला भारतीय मैरी कॉम।
सैंतीसवां, सिंधुताई सपकाल किस क्षेत्र से जुड़ी थी? समाज सेवा के क्षेत्र से जुड़ी थी। अड़तीसवां, भारत में मिसाइल परियोजनाओं का नेतृत्व करने वाले पहला महिला कौन है? तो Tessy Thomas. Thirty nine, Times hundred की सबसे प्रभावशाली लोगों और फॉर्चून की सबसे शक्तिशाली महिलाओं में कौन रही है? तो विद्यार्थियों करेक्ट आंसर होगा इंदिरा नूई। गोरी दे, गोरा देवी प्रथम पर्यावरण हितैषी पुरस्कार कब मिला? तो चालीसवें प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन 1986 को मिला। चिपको आंदोलन के प्रमुख नेता गोरा देवी। बयालीसवां एस ई डब्ल्यू ए यानी सेवा का फुल फॉर्म क्या है? तो बयालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा A option, self employed women association. Forty three, Ahilyabai ने कौन सा मंदिर बनाया? तो काशी विश्वनाथ मंदिर बनाया। चौवालीसवां, कौन सा काल पुरुषों और महिलाओं के बीच असमानता को लेकर आया? तो मध्यकाल। कौन सा मध्यकाल? फोर्टी फाइव, घरेलू हिंसा में शामिल है उपयुक्त सभी। फोर्टी सिक्स, शैक्षिक सशक्तिकरण में कौन से लाभ नहीं है? तो छियालीसवें प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, आर्थिक स्वतंत्रता। फोर्टी सेवन, केंद्रीय समाज कल्याण बोर्ड की स्थापना 1953 में की गई। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना कब शुरू की गई? तो विद्यार्थियों ये प्रश्न में चारों ऑप्शन गलत है, ध्यान रखना। चारों ऑप्शन में सॉरी 2015 वाला ऑप्शन सही है, बस इसकी तारीख बता देता हूं। इसकी तारीख याद रखने आप पूछ लें तो 20 जनवरी 2015, याद रखना 20 जनवरी 2015। 49, महिला शक्तिकरण में एसएचजी की भूमिका क्या है? तो उपरोक्त सभी। पचासवां प्रश्न, मैरी कॉम को किस वर्ष ओलंपिक का कांस्य पदक मिला? तो लंदन ओलंपिक वर्ष 2012 में। तो विद्यार्थियों इस वीडियो लेक्चर में हमने बरकतउल्ला विश्वविद्यालय के पेपर का सॉल्यूशन देखा। यह पेपर दिनांक 20 जून 2024 को हुआ है। आई होप वीडियो लेक्चर आप लोग को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करिएगा, अपने साथियों तक अवश्य शेयर करें ताकि उनको भी इसका लाभ मिल सके। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर अवगत कराएं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य कर ले, हमें मोटिवेशन मिलेगा और हम इसी तरीके से आपके लिए वीडियो लेक्चर बनाएंगे। तो विद्यार्थियों साथियों, इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत। मैं डॉक्टर दीपेंद्र कुमार शर्मा आपसे विदा लेता हूँ। नए वीडियो लेक्चर के साथ पुनः फिर आपसे मुलाकात होगी।